आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव है, जब आप धूप में जाते हैं तो आपका चेहरा लाल हो जाता है, चेहरे के ऊपर छोटे-छोटे दाने निकल आते हैं और हमेशा ऐसा फील होता है कि चेहरे से आग जैसी निकलती हो और हमेशा बर्फ़ लगाने का आपका मन करता है। तो आपकी स्किन बेशक बड़ी सेंसिटिव है और आपको सोच समझ कर इसके अंदर कोई भी प्रोडक्ट से यूज़ करने चाहिए। अब आपको इसमें क्या क्रीम्स लगानी चाहिए और आपको किन गलतियों का इसमें ध्यान रखना चाहिए, क्या आप इसमें गलती करते हैं, तो उन सब बातों की आज हम बात करेंगे। हेलो एवरीवन, मैं Dr. Deepak Kumar और आज मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूंगा अगर आपका स्किन सेंसिटिव है तो आप उसमें क्या चीज़ें कर सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो आपका जो एक रूटीन होना चाहिए, चाहे वो मॉर्निंग रूटीन हो या फिर नाइट रूटीन हो, वो बड़ा ही एक सिंपल सा होना चाहिए। अगर हम बात करें कि आपके मॉर्निंग रूटीन की, तो सिंपल आपको पानी से अपना चेहरा धोने के बाद में एक moisturiser यूज़ करना है। और अगर आप धूप में जाते हैं तो कोई एक आप मिनिमम थर्टी एस पी एफ की कोई सनस्क्रीन यूज़ कर सकते हैं। रात के अगर हम रूटीन की बात करें तो उसमें आपको बस एक नॉर्मल moisturiser लगाकर या फिर सीरम लगाकर सो जाना है। ज़्यादा आपको प्रोडक्ट्स अपने चेहरे के ऊपर यूज़ नहीं करने हैं। अब बात करें कि किन चीज़ों का आपको उसमें ध्यान रखना चाहिए। एक तो सबसे पहले आप अपनी स्किन के रूटीन को बड़ा ही सिंपल बनाएंगे, मिनिमम उसमें आप अपने प्रोडक्ट से रखेंगे। दूसरा ये कि आप कोई भी ऐसी जो मार्केट में क्रीम्स आपको अवेलेबल होती है तो उनको अपने चेहरे के ऊपर एकदम से अप्लाई नहीं करना है। जैसे आप सुनते हैं कि ये मार्केट में अच्छी cream आई है और इसको लगाने से पिंपल्स या फिर आपके पिगमेंटेशन ठीक हो रहे हैं और आप उसको लगाना शुरू कर देते हैं। नहीं, अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो आपको उसको ऐसे ट्राई नहीं करना है। तीसरी ये बात कि जो भी होम रेमेडीज़ होती हैं, डी आई वाई टिप्स होते हैं, तो उनको आपको अपने चेहरे को लगाने से बचाना है। कैसे? जैसे हम लेमन की बात करें, जैसे हम बेसन की बात करें, जैसे हम दही की बात करें, इनके अंदर थोड़ी एसिडिक प्रॉपर्टी होती है, तो डायरेक्टली आप इनको अपने चेहरे से लगाने से बचे, आपको इनको ज़्यादा नहीं लगाना है। मिनिमम आप अपना मेकअप रखें, क्योंकि उसके अंदर भी काफ़ी ज़्यादा केमिकल्स होते हैं, उससे आपके चेहरे के ऊपर रैशेज आ सकते हैं, तो आप उससे भी थोड़ा सा दूर रहें। फिर हम बात करते हैं कि आपको इसमें क्या चीज़ें लगानी चाहिए। आप इसमें सिंपल बनाना, वाटरमेलन और कुकुम्बर, ये तीन चीज़ें आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि ये Sensitive skin के लिए भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है। अगर हम बात करें कि आपको कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, सबसे पहला कि इसमें जो भी प्रोडक्ट्स मार्केट में फ्रेगनेंस वाले होते हैं, जिनसे खुशबू ज़्यादा आती है, या फिर कलरिंग एजेंट जिसमें ज़्यादा डाले जाते हैं, या फिर हम बात करें कि पैराबेन नाम का जो एक केमिकल होता है वो अगर उस प्रोडक्ट के अंदर मिले, तो इन तीन चीज़ों से आपको बचना है। कौन सा? एक तो पैराबीन से, दूसरा आपको उसके अंदर डाले गए फ्रेगनेंस से, और तीसरा उसके अंदर जो कलर एजेंट होते हैं। हम ये नहीं कहते कि आपको इनसे पैराबीन या फिर खुशबू वाली चीज़ों से दूर रहना है, बट ये चीज़ें Sensitive skin के लिए काफ़ी ज़्यादा नुकसानदेह होती है, तो आपको इससे बचना है। अब बात करेंगे कि कौन से प्रोडक्ट्स आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। बात हम अगर आपको moisturiser की करें तो ये कुछ moisturiser है जो आप अपने स्किन केयर रूटीन में अप्लाई कर सकते हैं। Sensitive skin के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। बात करें अगर इसमें कोई ऐसे फेस वॉश की, तो आप ये वाले फेस वॉश आप यूज़ कर सकते हैं, इनके काफ़ी अच्छे रिजल्ट है Sensitive skin के लिए। आप इसमें कौन सी cream यूज़ कर सकते हैं, तो ये कुछ क्रीम्स हमने सजेस्ट की है जो स्किन सेंसिटिव में हम देते हैं या फिर हम रिकमेंड करते हैं, तो ये आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और आप हमेशा अपने स्किन को किसी भी प्रोडक्ट से बचाएं। अगर आप कुछ भी पहले से यूज़ कर रहे हैं, आपके लिए वो ठीक है, आपकी स्किन के लिए ठीक है, तो आप उसको ऐसे ही रखें, उसको चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं है। बट अगर आप नहीं लगाते तो ये चीज़ें आप अपने Sensitive skin के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। आपके जो अगर प्रश्न रहते हैं आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं।